भले ही सोशल मीडिया पर साउथ वर्सेस बॉलीवुड को लेकर कितना भी बवाल कटे, लेकिन दोनों ही एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री एक दूसरे से प्रेरित रहे हैं। खासकर पिछले कुछ समय से बॉलीवुड पर यह आरोप लगता रहा है कि कहानी और कंफर्ट के मामले में ये इंडस्ट्री साउथ की हिट फिल्मों पर कई बार निर्भर रही है। वांटेड, कबीर सिंह, जर्सी जैसे तमाम फिल्म रही है जिनकी सक्सेस को बॉलीवुड ने भी भुनाया है। अब इस क्रम में janhvi kapoor की फिल्म मिली भी जुड़ने जा रही है। मिली मलयालम फिल्म हेलन की ऑफिशियल रीमेक है। मिली का निर्देशन भी हेलन के डायरेक्टर मुथुकुट्टी जेवियर ने ही किया है। मुथुकुट्टी को हेलन के लिए ही सिक्सटी सेवेंथ नेशनल अवार्ड मिला था। अब मिली क्रिटिक की मानकों पर कितनी खरी उतरती है, जानिए इस वीडियो में। देहरादून की रहने वाली मिली नौटियाल अपने पापा यानी कि मनोज पाहवा की एक आदर्श बेटी होती है। एक मिडिल क्लास फैमिली से ताल्लुक रखने वाली मिली के सपने बड़े हैं। मिली कनाडा जाकर अपनी नर्सिंग की पढ़ाई पूरी कर जॉब करना चाहती है ताकि वो फाइनेंशियली अपने पापा की हेल्प कर सके। फिलहाल एक इंश्योरेंस एजेंट के रूप में काम कर रहे पापा की मदद के लिए मिली शहर के एक मॉल स्ट्रीट फूड जॉइंट पे पार्ट टाइम जॉब करती है। इसी बीच मिली अपनी इंग्लिश की क्लास ले रही है ताकि विदेश में उसकी कॉन्फिडेंस में कोई कमी ना आए। मिली चाहती है कि उसका बॉयफ्रेंड समीर यानी कि शनि कौशल भी उसकी जॉब में सेटल हो जाए, जिससे आगे चलकर शादी में कोई दिक्कत ना हो। अपनी इन्हीं प्लानिंग के बीच लाइफ को बैलेंस कर रही मिली की जिंदगी एक नया मोड़ लेती है जब वो बॉयफ्रेंड समीर संग ड्रिंक एंड ड्राइव केस में फंस जाती है। इस घटना के बाद मिली और उसके पापा के बीच दूरी बढ़ जाती है। कहानी उस वक्त शुरू होती है जब अगले दिन वो अपनी जॉब के लिए निकलती है। काम के दौरान लेट नाइट अपने रेस्टोरेंट के कोल्ड फ्रीजर रूम में रात में फंस जाती है। फ्रीजर का टेम्परेचर लगभग माइनस सेवनटीन डिग्री तक पहुंच जाता है। अब क्या मिली इस जगह सरवाइव कर पाती है? मिली की खोज में निकले उसके पापा और बॉयफ्रेंड उस तक पहुंच पाते हैं या नहीं, कहानी इसी के इर्द गिर्द घूमती है। डायरेक्शन मुथुकुट्टी जेवियर ने हेलन ने अपने निर्देशन के लिए नेशनल अवार्ड जीता है। हिंदी रीमेक ने के दौरान भी उन्होंने फ्रेम दर फ्रेम फिल्म को पर्दे पर उतारा है। हेलन से तुलना करने की बजाय केवल इस फिल्म की बात करते हैं। सर्वाइकल थ्रिलर जॉनर में बनी ये फिल्म आपको हर मोड़ पर एक्साइट करती है। एक इंसान के सामने अगर इस तरह की चुनौतीपूर्ण स्थिति आ जाए तो स्थिति में किस तरह से सर्वाइव किया जाए, दर्शकों के लिए यह हमेशा दिलचस्प टॉपिक रहा है। फर्स्ट हाफ को आधा से ज़्यादा हिस्सा मिली और उसकी दुनिया को दिखाने में स्टैब्लिश किया गया है, जो, जो थोड़ा सा ड्रैग लगता है। हालांकि फिल्म में बाप बेटी की बॉन्डिंग बहुत ही नेचुरल के साथ साथ इमोशनल भी दिखाई पड़ती है। पापा बेटी के सिगरेट पीने की नोकझोंक, बेटी की गुमशुदा होने के बाद पिता की बेबसी फिल्म में कैप्चर कर इमोशंस को बैलेंस करने में काम बखूबी करती है। फर्स्ट हाफ से ज़्यादा दिलचस्प इंटरवल के बाद होता है। कहानी तेज रफ्तार से आगे बढ़ती है और आपके जहन में आगे क्या होगा इसकी उत्सुकता क्लाइमेक्स के आखिरी तक बनी रहती है। फिल्म अपनी शुरुआत से ही पर्दे पर खूबसूरत दिखती है। इंट्रोडक्शन सीन के दौरान चींटी की वॉक को कैप्चर करना हो या उत्तराखंड के देहरादून को दिखाना हो, सिनेमाटोग्राफर सुनील कार्तिकेयन की ईमानदारी पूरी नजर आती है। खासकर कोल्ड फ्रीज रूम में लिया गया हर एक फ्रेम आपको वहां होने का एहसास दिलाता है।
एडिटर मोनिसा बदलावा ने काम किया भी डिसेंट लग रहा है। निमिष शाह का बैकग्राउंड स्कोर थ्रिल के एंगल को भी और स्टैब्लिश करने में मदद करता है। ए आर रहमान की म्यूजिक ने फिल्म में दो गाने दिए हैं, सुने मिली और तू भी राही। दोनों ही गाने फिल्म की मिजाज को पर सटीक बैठते हैं। फिल्म का मजबूत पक्ष इसकी कास्टिंग है। एक एक किरदार मानो उन्हीं के लिए गढ़े गए हों। फिल्म गुड लक जेरी में जानवी अपनी एक्टिंग से लोगों का दिल जीत ही चुकी है, लेकिन मिली के किरदार में फिल्म को का भार अपने कंधे पर लिए janhvi kapoor के इसी अब तक का बेस्ट परफॉर्मेंस कहा जा सकता है। साथ ही उन्हें अपने कंटेम्प्रेरी एक्सरसाइजेस से कहीं आगे ले खड़ा करता है। उत्तराखंड के मासूम मिली से कोल्ड रूम में माइनस सेवनटीन डिग्री का टेम्परेचर झेलती मिली हर सीन में सहज लगती है। कई जगहों पर उसकी मासूमियत आपका दिल जीत लेगी। वहीं मनोज पाहवा की एक्टिंग फिल्म में सोने पर सुहागा का काम करती है। यह मनोज पाहवा की एक्टिंग की सहजता है कि वो मिडिल क्लास के पिता को बखूबी रिप्रेजेंट करते हैं। बॉयफ्रेंड बने सनी कौशल बॉय नेक्स्ट डोर के रूप में जचते हैं। संजय सूरी की एंट्री कहानी में रोमांच पैदा करती है। हाँ, यहाँ एक किरदार को भुलाया नहीं जा सकता है, वो है सीनियर कांस्टेबल सतीश रावत, अनुराग अरोड़ा। उनकी परफॉर्मेंस देखकर आप उनसे नफरत करते हैं और यही बतौर एक्टर वो अपने काम ईमानदारी से निभा जाती हैं। अगर आपने साउथ वर्जन नहीं देखा है तो आपके लिए कहानी फ्रेश है। रोमांच से भरे इस फिल्म में इमोशन का तड़का भी स्वाद अनुसार लगाया गया है। खासकर janhvi kapoor की परफॉर्मेंस के लिए इस फिल्म को एक मौका दिया जा सकता है। तो दोस्तों, इसको लेकर क्या है आपकी राय, कमेंट सेक्शन में बताना बिल्कुल भी ना भूलें और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।